नमस्ते दोस्तों, आज हम एक और हत्या मामले के रहस्य को सुलझाने जा रहे हैं और यह कैसे हल हुआ था। इस वीडियो में मैं एक कहानी सुनाना चाहता हूं जो आप बहुत देर तक याद रखेंगे। एक कहानी जो एक युवा 27 वर्षीय मां के जीवन और बर्बर मौत के बारे में है, जिसे उसके अपने लोगों ने धोखा दिया। लॉरा एकरसन का जन्म 30 अप्रैल 1984 को हुआ था। 2011 में जब उसकी उम्र 27 वर्ष थी, वह अपने पति ग्रांट हेज के साथ किंगस्टन, उत्तरी कैरोलिना में रह रही थी, जिनकी उम्र 32 साल थी। उनके दो बेटे थे, 3 और 2 साल के। लॉरा बच्चों से बहुत प्रेम करती थी और अपने बच्चों को वह बहुत प्रिय थी। लॉरा ने अपने पति से 2007 में मिला। ग्रांट एक संगीतकार थे जो बारों और रेस्तरां में नृत्य किया करते थे। उस समय लॉरा बार में काम कर रही थी और वहीं उनका मुलाकात हुआ था। ग्रांट स्थानीय पसंदीदा संगीतकार थे और बहुत ही आकर्षक थे। वे डेटिंग शुरू कर दिया था, लेकिन लॉरा ने दोस्तों और परिवार से इसे छुपाया रखा, जब तक एक दिन उन्होंने उन्हें बताया कि उन्होंने उससे शादी कर ली है। दोस्त चौंके थे, खासकर लॉरा की सबसे अच्छी दोस्त हाइडी। वह हमेशा सोचती थी कि वे एक दूसरे के साथ अपने जीवन की हर बात साझा करते हैं। जेसन, लॉरा का भाई, भी चौंक गया था। किसी को भी ग्रांट के बारे में या उसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। शादी बहुत जल्दी में हो गई थी, लेकिन इसके बावजूद उनके आसपास के लोग लॉरा के फैसले का समर्थन कर रहे थे। कुछ महीने बाद लॉरा गर्भवती हुई एक लड़के के साथ। वह बहुत खुश थी, लेकिन ग्रांट का व्यवहार अचानक अजीब होने लगा। हाइडी की सबसे अच्छी दोस्त और लॉरा के भाई जेसन ने ध्यान दिया कि ग्रांट बहुत चुपचाप, हमेशा गुस्सा, किसी से पसंद नहीं करता था और लोगों के साथ सामाजिक रूप से मिलना जुलना पसंद नहीं करता था। समय के साथ उसके करीबी दोस्त और परिवार के सदस्यों को यह पता चला कि ग्रांट ने लॉरा को नियंत्रित करना शुरू कर दिया था और उसके हर कदम पर नजर रख रहा था। ग्रांट ने उसे संकेत किया कि उसके सभी प्यारे और विश्वासी लोग उसके लिए बुरा हैं। वह उसकी फोन कॉल्स में दोस्तों और परिवार से बात करते समय उस पर चिल्लाता था। उन्हें बोलता था कि वे बात बंद करें, उनसे बात न करें, क्योंकि वे उसके लिए बुरा प्रभाव डाल रहे हैं। लॉरा को अपने पति के बिना अपने दोस्तों के साथ गुप्त रूप से बाहर जाना पड़ता था। ग्रांट ने एक अपहरणकर्ता साबित हुआ जिसने उसे समाज से अलग करने का प्रयास किया ताकि वह केवल उसके हो जाए।
कुछ लोग मानते थे कि वह उसे दोस्तों से अलग कर रहा था क्योंकि वे असली उसे देख सकते थे और लॉरा को प्रभावित करके उसे उससे दूर करने की कोशिश कर सकते थे। ग्रांट अपने बेटे के प्रति भी अजीब व्यवहार करने लगा। उसने बच्चे को टीका लगवाने से इनकार कर दिया, यह दावा करते हुए कि अफ्रीकन अमेरिकन बच्चे अधिक आतिशबाजी हो सकते हैं। ग्रांट ने शराब और अवैध पदार्थों का उपयोग करना शुरू किया। ग्रांट अपने बेटे के प्रति भी अजीब व्यवहार करने लगा। उसने बच्चे को टीका लगवाने से इनकार कर दिया, यह दावा करते हुए कि अफ्रीकन अमेरिकन बच्चे अधिक आतिशबाजी हो सकते हैं। ग्रांट ने शराब और अवैध पदार्थों का उपयोग करना शुरू किया। वे हमेशा अवैध पदार्थों का इस्तेमाल करते थे, लेकिन जब उन्होंने लॉरा से शादी की तो उन्होंने उसका इस्तेमाल बंद कर दिया था। लेकिन बच्चे के जन्म के बाद उन्होंने फिर से उन घिनौने पदार्थों का सेवन शुरू कर दिया। वे लंबी व्यापारिक यात्राओं पर जाते थे और काम के लिए अन्य महिलाओं के साथ मिलते थे। अवैध पदार्थों की वजह से या अवैध पदार्थों से किसी मानसिक बीमारी या विकार की वजह से ग्रांट के मन में और भी अजीब विचार आने लगे थे। उनके बीच में हर समय झगड़े होने लगे थे। उसने अपनी धोखाधड़ी को यहां तक समझाया कि उसे काम के लिए संबंध चाहिए थे। फिर उसे वर्जिन आइलैंड्स में एक व्यापारिक प्रस्ताव मिला। ग्रांट ने निर्णय किया कि वह द्वीप पर जाएं, उत्तरी कैरोलिना में लॉरा और बेबी को छोड़ दें। वहां उसने एक महिला से मिला जिनका नाम एमंडा था। एमंडा एक अभिनेत्री थी और ग्रांट से 7 साल बड़ी थी और वह धनवान भी थी क्योंकि वह एक विधवा थी और उसे अपने पति के सारे पैसे मिले थे। ग्रांट ने लॉरा से अमंडा को छुपाने की कोशिश नहीं की और कहा कि अमंडा सिर्फ उसके व्यापार के लिए एक उपकरण थी। लॉरा तब तक इस तरह से व्यवहार को सहन नहीं कर सकी और वह ग्रांट के साथ रहना नहीं चाहती थी। लॉरा ने ग्रांट के साथ छोड़ने का प्रबंध किया। वह अपने भाई जेसन के पास रहने की योजना बना रही थी, लेकिन कुछ ऐसा हुआ जिसका वह अपेक्षा नहीं कर रही थी। वह दूसरे बच्चे के गर्भवती हो गई। इसके कारण उसने अपनी सोच बदल ली और ग्रांट के साथ रहने का फैसला किया। उसने ग्रांट के साथ वर्जिन आइलैंड्स जाने का निर्णय किया और वहां उसने अपने दूसरे बेटे को जन्म दिया। बच्चे को स्वास्थ्य समस्याएं थीं और उसे उच्च गुणवत्ता वाली चिकित्सा की आवश्यकता थी, इसलिए वे उत्तरी कैरोलिना लौट आए। लॉरा की सभी धैर्य खत्म हो चुकी थी। ग्रांट ने अमंडा के पास जाने की इच्छा की और उसके साथ रहने की। उसने लॉरा को घर पर ही बच्चों के साथ छोड़ दिया। इस समय तक लॉरा ने न केवल ग्रांट के हमेशा उन्हें शर्मिंग करने और उसको धोखा देने की सहनशीलता खो दी थी, बल्कि उसने देखा कि ग्रांट अपने परिवार के साथ लगभग कोई समय नहीं बिताता था, उनको ध्यान नहीं देता और बार बार गायब हो जाता था।
लॉरा अपने पति से अलग होने की योजना बना रही थी। ग्रांट ने अपने बड़े बेटे को कुछ दिनों के लिए न्यूयॉर्क ले जाना चाहा था, डायपर कमर्शियल के लिए फोटोग्राफी के लिए। लॉरा ने अपनी सहमति नहीं दी। फिर भी लॉरा चाहती थी कि बच्चों का पिता के साथ अच्छा रिश्ता हो। उसने अपने बेटे को ग्रांट को दे दिया, लेकिन कुछ दिनों बाद उसे वापस नहीं मिला। एक हफ्ते बाद लॉरा ने ग्रांट और अमंडा की शादी की कई तस्वीरें फेसबुक पर देखी। लॉरा चौंकी हुई, उससे पूछा, तुम मेरे साथ शादीशुदा हो? कौन सी शादी? जिस पर ग्रांट ने जवाब दिया, मैं तुमसे शादीशुदा नहीं हूं, मैंने कोई पेपर्स साइन नहीं किए हैं। ग्रांट के इस बयान के बाद लॉरा ने उनकी शादी की प्रमाण पत्र खोजी और यकीनन उस पर ग्रांट का हस्ताक्षर नहीं था। इस तरह वे कभी शादी नहीं हुए थे। लगभग 4 सालों तक लॉरा ने झूठी जीवन जी रही थी। वह बहुत अफरातफरी में थी और नहीं जानती थी कि क्या करें और उस बच्चे को वापस कैसे पाएं जिसे ग्रांट नहीं दे रहा था। अंत में ग्रांट और अमंडा ने लॉरा के बच्चों की हाकिमी के लिए मुकदमा दायर किया, लेकिन लॉरा को सुनवाई के लिए कोई निमंत्रण नहीं मिला। ग्रांट ने अकेले न्यायाधीश के सामने आकर यह दावा किया कि लॉरा एक भयानक मां है और उनके बच्चे ग्रांट और अमंडा की होने चाहिए। न्यायालय ने मुकदमे की सुनवाई से 30 दिन पहले ही ग्रांट के पक्ष में फैसला किया। न्यायालय ने लॉरा के छोटे बेटे को भी उससे छीन लिया और उसे ग्रांट और अमंडा को सौंप दिया। लेकिन न्यायालय ने ग्रांट की हाकिमी का अनुरोध संतुष्टि से इसलिए माना हो सकता है क्योंकि लॉरा के पास नौकरी नहीं थी और उसका अपना घर भी नहीं था। लेकिन लॉरा ने हार नहीं मानी। उसने एक नौकरी पाई, एक सुरक्षित मोहल्ले में एक अपार्टमेंट ढूंढा जहां सुरक्षा प्रणाली थी। वह अपने बच्चों के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। लॉरा ने अगली सुनवाई के लिए सब कुछ तैयार किया था। उसे अपने बच्चों को वापस पाना था। उसे उसकी एक मित्र हाइडी, जो कि एक वकील थी, की मदद मिली। लॉरा ने न्यायालय में ग्रांट के अधिक नियंत्रण, उसकी अवसादन, लोगों को धोखा देना और उसके मानसिक विकार के बारे में बताने का निर्णय किया था। बहुत से महीनों तक न्यायालय में यह संघर्ष चला। लॉरा ने हार नहीं मानी। उसे बच्चों के हित के लिए ग्रांट के साथ सहयोग करना था। उसे हफ्ते के दिनों में बच्चों के साथ समय बिताने की अनुमति मिली और उसे हर दिन उनसे फोन पर बात करने की अनुमति भी थी। अब ग्रांट चीजों को कठिन बना रहा था। उसने बच्चों को ध्यान भटकाया, फोन कॉल्स के दौरान जोरदार संगीत चलाया और निरंतर अपनी पूर्व पत्नी के बारे में सबको शिकायतें की। लॉरा ने सब कुछ रिकॉर्ड किया और सहेजा, सभी ईमेल और सभी वॉइसमेल्स को। उसे हाकिमी के प्रति बहुत ही गंभीरता थी। उसने बच्चों के साथ जो कुछ भी किया वो सब रिकॉर्ड किया। वह क्या खिलाया, क्या खेला, उन्हें किस समय सोया। देर तक चलने के साथ लॉरा को ग्रांट से जीवनी खतरनाक धमकियां मिलने लगी। उसने अपनी दोस्त हाइडी को बताया कि अगर उसके साथ कुछ हो गया, चाहे वह एक दुर्घटना हो या यहां तक कि कोई प्राकृतिक मौत हो, तो उसका जिम्मेदार ग्रांट होगा।
जब मानसिक मूल्यांकन के परिणाम आए तो पता चला कि लॉरा एक बहुत अच्छी, शानदार मां थी। उनकी बच्चों के साथ बहुत अच्छी बांध थी। बच्चे उन्हें बहुत पसंद करते थे। लॉरा के पक्ष में यह भी था कि उसकी स्थिर नौकरी और आय थी, जबकि ग्रांट की मूल्यांकन सफल नहीं रही थी। उसका बच्चों के साथ अच्छा बॉन्ड नहीं था, जो कि स्वाभाविक होता है। इसके बाद दोनों माता पिता को बच्चों के साथ बराबर समय दिया गया। लोग अब ग्रांट को ज्यादा नहीं मानते थे क्योंकि उसके खाली आरोपों का कोई सबूत नहीं था। ग्रांट बहुत नाराज था। एक कोर्ट की तारीख तय की गई थी, लेकिन दुर्भाग्य से लॉरा ने इसे देखने का समय नहीं पाया। लेकिन 13 जुलाई को ग्रांट ने लॉरा को बच्चों से मिलने की अनुमति दी। यह लॉरा के लिए खुशी भरा और अप्रत्याशित घटना थी। उसने उस दिन के सभी काम किए और कई अपॉइंटमेंट्स रखे थे। लॉरा कुछ दिनों से संपर्क से बाहर और जवाब नहीं दे रही है। यह संदेहनीय लग रहा है। मंगलवार 18 जुलाई को चौहान मट्ठे, उसके व्यापारी साथी और दोस्त पुलिस स्टेशन गए और गायब व्यक्ति की रिपोर्ट दर्ज कराई। उसने पुलिस को डायरियों प्रदान किए और बताया कि लॉरा अब बच्चों की हाकिमी के लिए लड़ रही है और वह लॉरा की जिंदगी की सुरक्षा के बारे में बहुत चिंतित है। पुलिस ने लॉरा की डायरी पढ़ी, उसके ग्रांट के बारे में विचारों को, उसकी सुरक्षा को लेकर, और उस दौरान पुलिस भी चिंतित हो गई। पुलिस ने लॉरा के अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में सुरक्षा कैमरों की जांच की। लॉरा को अंतिम बार वहां देखा गया था बुधवार 13 जुलाई को सुबह 9 बजे। वह अपने सारे सामानों के साथ अपार्टमेंट छोड़ रही थी। उसने अपना आखिरी फोन कॉल ग्रांट को किया था 5 बजे शाम को, जब वह उसके घर से 3 किलोमीटर दूर थी। पुलिस ने फोन पर ग्रांट से संपर्क किया। उसने शांत और आत्मविश्वासपूर्ण तरीके से बात की। उससे पूछा गया कि उसने लॉरा को अंतिम बार कब देखा था, तो उसने कहा कि वह शाम 6:40 बजे बच्चों को लेने आई थी और उन्हें बच्चों केंद्र लेकर जाना था, जहां वह उनके साथ समय बिताने की योजना थी। उसने और भी कहा कि उसने लॉरा के साथ बच्चों की हाकिमी के विवाद की विवरण समीक्षा की थी। ग्रांट ने कहा कि लॉरा ने मान लिया कि वह उसे बच्चों की पूरी हाकिमी देगी अगर वह उसे $25,000 देगा। फिर उसने कहा कि उसने बच्चों को लेकर चली गई और उन्हें रात्रि 9 से 9:30 बजे के बीच लौट आया। 10:15 बजे वह लॉरा को देखा और वहीं तक उसने उसे देखा। उसने पुलिस को एक छोटे से कागज पर वो ही बात लिखी हुई दी और यह भी दावा किया कि लॉरा ने भी उसी बात को लिखकर मान लिया था। फिर तुरंत पुलिस ने एक गायब होने की शिकायत दर्ज की और लॉरा की तलाश शुरू की। पुलिस ने लॉरा के बैंक खाते और उसके फोन का निगरानी किया था क्योंकि शायद वे इस्तेमाल हो रहे होते, लेकिन बुधवार से सब शांत था। लेकिन 20 जुलाई को लॉरा की कार मिली। वह उस अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स के बाहर पार्क की गई थी जहां ग्रांट और लॉरा अमंडा के आने से पहले रहते थे।
गाड़ी के अंदर सफाई की गई थी, किसी भी प्रिंट नहीं था। फिर पुलिस ने ग्रांट के सेल फोन की जांच की और पता चला कि वह नॉर्थ कैरोलिना में नहीं था, जैसा कि उसने हमेशा कहा था, बल्कि वह टेक्सास में था। दो जांचकर्ताओं ने फैसला किया कि 18 घंटे की यात्रा करें और जांचें कि ग्रांट वहां क्या कर रहा है। जब वे ग्रांट के पीछे थे तो ग्रांट और अमंडा के रेली के अपार्टमेंट के लिए एक खोज वारंट प्राप्त की गई। इसके आधार पर कि ग्रांट को अदालत ने उनके बच्चों के साथ राज्य से निकलने से प्रतिबंध लगा दिया गया था। पुलिस ने अपार्टमेंट के द्वार पर स्टेन रिमूवर पाया। अपार्टमेंट में प्रवेश करते ही पूरे अपार्टमेंट में डिटर्जेंट और ब्लीच की गंध थी। गद्दों पर फर्नीचर के निशान थे जो अब गायब थे। साथ ही एक बाथरूम में एक आइटम गायब था और वहां ब्लीच की गंध थी। फिर से बिस्तर से बिस्तरिंग निकाली गई थी, लेकिन दुर्भाग्यवश पुलिस के पास जांच के लिए कुछ भी सैंपल नहीं था जो जवाब दे सकता। लेकिन ऊपर दी गई सभी संकेत ग्रांट और उसकी वर्तमान पत्नी पर संदेह को मजबूत कर दिया। अपार्टमेंट में एक पत्र भी मिला जिसमें दो अलग अलग हाथों द्वारा लिखा गया था, जिसमें बताया गया था कि लॉरा $25,000 के बदले में अपने बच्चों की पूरी हाकिमी ग्रांट को दे रही है। एक हाथ लिखित लॉरा का था, दूसरा ग्रांट का था। लॉरा को जानने वाले सभी लोग सहमत थे कि लॉरा उस तरह का कोई भी कागज नहीं साइन करेगी। सभी ने उसे बच्चों के लिए लड़ते हुए देखा था। जब जांचकर्ता अंत में टेक्सास पहुंचे तब ग्रांट, अमंडा और बच्चे पहले ही वापस चले गए थे। पता चला कि अमंडा की बहन कैरन टेक्सास में रहती थी। जांचकर्ताओं ने उससे साक्षात्कार किया और उसके पास कुछ बहुत दिलचस्प बातें थीं। अमंडा के सभी रिश्तेदारों को ग्रांट अजीब लगते थे। अमंडा और ग्रांट ने रिश्तेदारों से अजीब सवाल पूछे। उन्होंने पूछा कि आसपास क्या कोई भूखंड है जिसमें छेद हो सकते हैं। उन्होंने यार्ड में कुआं के बारे में पूछा कि वह कितनी गहरी है। एक बार में अमंडा ने गुप्त रूप से कारण को बताया कि उसने लॉरा को बहुत दर्द दिया और वह नहीं जानती थी कि उसे क्या करना चाहिए, लेकिन वह विस्तार से नहीं बता सकी। पुलिस ने कैरन के घर और संपत्ति की जांच शुरू की और डाइवर्स को मगरमच्छ से भरे हुए नदी की जांच के लिए भेजा। कारण ने पुलिस को मछली और अमंडा द्वारा छोड़ी गई मच्छानी दिखाई, जिसे उसने एक तौलिए में उठाया और गैराज में एक दीवार में छिपाया था। वह इसे साक्ष्य में शामिल हो सकता है, इसलिए किया था। उसने वहां पर उन्होंने ग्रांट द्वारा छोड़ी गई कुंडी भी रखी थी, जिसकी उसने सफाई के लिए एक तौलिए की मांग की थी। कारण के बेटे ने पुलिस को बताया कि ग्रांट और अमंडा ने भी उससे सवाल पूछे थे। उन्होंने उससे स्थानीय जानवरों के बारे में पूछा कि क्या नदी के पास मगरमच्छ होते हैं और वहां वे आमतौर पर एक बड़ी संख्या में कहां इकट्ठे होते हैं, और यदि वे पूरा इंसान खा सकते हैं तो कितनी तेजी से।
उन्होंने यह भी पूछा कि क्या समुद्र के किनारे शार्क रहते हैं? डाइवर्स ने अपनी जांच के दौरान जलकुंभी के पर्दों से परेशानी हुई, लेकिन उन्होंने पर्दों के बीच कई सफेद वस्तुओं को तैरते हुए देखा। नदी में पुलिस ने शरीर के टुकड़े टुकड़े ढूंढना शुरू किया। पहले तो तन के अंश, पैर का हिस्सा, हाथ का हिस्सा था और अंत में उन्होंने सिर ढूंढ लिया। कारण के घर पुलिस ने उन वस्तुओं को ढूंढा जो अमंडा और ग्रांट ने छोड़ दिए थे और उनमें से एक वालमार्ट स्टोर की रसीद भी थी। जबकि शव अभी पहचाना नहीं गया था, पुलिस के पास ग्रांट और अमंडा को हत्या के आरोप में गिरफ्तार करने के लिए पर्याप्त सबूत थे। 25 जुलाई को उन्होंने ग्रांट और अमंडा को गिरफ्तार किया। पूछताछ के दौरान अमंडा और ग्रांट के बयान में अंतर था, जो बदलते रहे और अंत में वे एक दूसरे की ओर इशारा करने लगे। बाद में टेक्सास में एक निगरानी कैमरा ने दिखाया कि अमंडा ने बोट राइड के दौरान वहां की एसिड छोड़ दी थी। लॉरा का शरीर बहुत बुरी हालत में था, इसलिए मौत के कारण का निर्धारण करना असंभव था। बोन्स पर गहरे चाकू जैसे निशान हैं, जिनसे स्पेशलिस्ट्स का मानना है कि गले की फांसी से मौत संभव है। गले और सिर के विश्लेषण से भी विशेषज्ञों का मानना है कि ग्रांट की कहानी के अनुसार जब लॉरा बच्चों को लेने के लिए बुधवार को पहुंची थी, तब उसका और अमंडा का झगड़ा हुआ था। उस समय ग्रांट दूसरे कमरे में था और उसकी कहानी के अनुसार अमंडा ने अनजाने में लॉरा को मार डाला। उसके अनुसार जब वह कमरे में पहुंचा था तब उसने लॉरा की हत्या होते हुए देखा था। अमंडा के अनुसार लॉरा उसकी तरफ चली गई, फिसल गई और फिर ग्रांट ने उसे पकड़ लिया, सोचते हुए कि वह अमंडा पर हमला कर रही थी। दोनों गिर गए। लॉरा ने अपना सर मारा और तुरंत मर गई। अमंडा के अनुसार लॉरा उसकी तरफ चली गई, फिसल गई और फिर ग्रांट ने उसे पकड़ लिया, सोचते हुए कि वह अमंडा पर हमला कर रही थी। दोनों गिर गए। लॉरा ने अपना सर मारा और तुरंत मर गई। अमंडा की बहुत सी गवाही तथ्यों से मेल नहीं खाती थी। 22 अगस्त 2013 को अदालत ने ग्रांट को पहले डिग्री की हत्या के लिए दोषी ठहराया और उसे जीवनकालीन कैद सजा सुनाई गई। अमंडा को दोषी पाया गया दूसरे डिग्री की हत्या के लिए और उसे 13 से 16 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी 2014 में। अमंडा ने तलाक के लिए अर्जित किया। 2017 में उसकी सजा में साक्ष्य और पाइप्स के साथ खिलवाड़ के लिए 20 साल और जोड़े गए। यही नहीं, नियमित अदालतियों में न तो अमंडा और न ग्रांट ने किसी भी प्रकार का पश्चाताप या खेद दिखाया। सुनवाई के दौरान ग्रांट मुस्कान और खुशी भरे चेहरे से था।
यद्यपि इस बारे में स्पष्टता नहीं है, लेकिन कई लोग विश्वास करते हैं कि ग्रांट ने लॉरा को मारने का निर्णय सोच समझकर किया था। उन्हें यह लगा कि वे मानसिक विश्लेषण की आवश्यकता है और वे निश्चित रूप से बच्चों की हाकिमी युद्ध के बाद हार जाएंगे। न्यायिक प्रक्रिया के बाद तीनों बच्चों की हाकिमी ग्रांट के माता पिता को सौंपी गई। क्या आपको लगता है कि यह अपराध प्लान किया गया था? दुर्भाग्य से यह जीवन में एक सामान्य कहानी है। जो लोग प्यार में होते हैं वे अक्सर नहीं देखते कि वास्तव में वे कौन हैं। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है और इसी तरह की और क्राइम कहानियों को देखना चाहते हैं तो कृपया लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।